Hello traders and welcome to the studio members. आज हमने दो स्टॉक्स को अपने रडार पर रखा हुआ था, बर्जर पेंट एंड सेकंड था हमारा रिलायंस। इन दोनों को ही अपने प्राइवेट ग्रुप पर हमने शेयर किया था और दोनों में ही हमें शॉर्ट सेलिंग करनी थी। मालूम था कि रिलायंस में 2343.90 एंड 2343.10 ये एक छोटी सी रेंज है और बहुत इंपॉर्टेंट रेंज है, यहाँ से प्राइस के अंदर अच्छा मूव आ सकता है। बट एज एक्सपेक्टेड प्राइस जो मूव कर सकता था वो डाउन साइड में कर सकता था, इसलिए हमने इसके अंदर शॉर्ट सेलिंग की कॉल्स दी हुई थी कि प्राइस अगर हमारे इस वाले लेवल के नीचे ब्रेकआउट करेगा तो अच्छा मूव हम इसके अंदर कैच कर सकते हैं और काफ़ी ठीक ठाक प्रॉफिट हमें इसके अंदर से मिल सकता है। बट प्राइस यहाँ से सीधे ऊपर की तरफ ही चला गया। हमने भी कोई ट्रेड एग्जीक्यूट ही नहीं किया बिकॉज कोई कंफर्मेशन नहीं थी शॉर्ट साइड की तरफ में और ना ही हमारे ग्रुप में किसी ने रिलायंस को ट्रेड किया। दूसरा था बर्जर पेंट। बर्जर पेंट के अंदर भी सेम चीज़ 603.75 एंड 603.50 ये एक रेंज बन रही थी। अगर प्राइस हमारा इस वाले लेवल के नीचे ट्रेड होता तो इसके अंदर एक शॉर्ट सेल हम लोग ट्रेड कर सकते थे। इसको भी प्राइवेट ग्रुप में शेयर किया था और शॉर्ट साइड की तरफ ट्रेड करना है ऐसा साफ साफ लिख दिया था। सो, दोनों ही स्टॉक्स ने कंफर्मेशन नहीं दी, इस वजह से देखिए कोई भी ट्रेड आज के दिन हमारा एग्जीक्यूट नहीं हुआ। ये ऑर्डर बुक है अपनी and position book. Position book में देखिए एक रुपये का प्रॉफिट, कोई लॉस नहीं। कुल मिलाकर के कोई ट्रेड एग्जीक्यूशन आज के दिन का नहीं रहा। हालांकि इसको कोई अच्छी बात नहीं बोलेंगे बिकॉज जिस तरफ हम ट्रेड को एग्जीक्यूट करना चाह रहे थे वहाँ हमें कंफर्मेशन नहीं मिले, सो ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं हुआ। बट प्राइस ने मूवमेंट तो किया ही है। रिलायंस ने भी देखिए तीन परसेंट का मूवमेंट दिखाया है। अब यही मूवमेंट अगर डाउन साइड की तरफ होती तो एक मोटा पैसा हम इसके अंदर से बना सकते थे। कोई बात नहीं, नेक्स्ट मार्केट में देखेंगे जब मार्केट हमारे अकॉर्डिंग चलेगी, जिस तरह से हम एज्यूम करते हैं मार्केट उस तरह के स्ट्रक्चर्स फॉर्म करती है या उस तरह के प्राइस एक्शंस बनते हैं तो ही हम काम करते हैं, अदरवाइज नहीं करते हैं। रिलैक्स पूरा दिन, मार्केट चली तो चली, वो हमें मालूम है ना क्लोज हो जाने के बाद में सब यही लगता है, सिर्फ यही दो स्टॉक नहीं, हो सकता है आपने भी आज काफ़ी सारे स्टॉक्स देखे हों, क्लोज हो जाने के बाद मूवमेंट होता है तो लगता है ना कि यार यहाँ से बाई कर लेना चाहिए था या यहाँ से शॉर्ट कर देना चाहिए था, समझ रहे ना। नहीं चला कोई बात नहीं, हमारे अकॉर्डिंग मूवमेंट नहीं हुआ, हमने ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं किया, I am happy, so thanks. And अब बढ़ते हैं आगे की तरफ। एक चीज़ हम आपको आज के दिन बताएंगे, फेक आउट्स वॉल्यूम के थ्रू हम लोग कैसे पता कर सकते हैं कि जैसे मान लीजिए रिलायंस है, अब रिलायंस भी अगर हमें ब्रेकआउट शो करता या कोई भी और एक स्टॉक है जैसे बर्जर पेंट ही है, तो किसी भी स्टॉक के अंदर से हम लोग फेक आउट से कैसे बच सकते हैं, क्योंकि फेक आउट की वजह से बहुत सारे स्टॉप लॉस हिट होते हैं। कई बार आप समझते तो ऐसा हो कि प्राइस ने सपोर्ट को ब्रेक कर दिया है, बट एक्चुअली वहाँ से सपोर्ट्स के ब्रेकआउट होते ही नहीं, बिकॉज वॉल्यूम से ऐसी कोई कंफर्मेशंस नहीं मिलती है। आज के वीडियो में हम लोग इसी एक चीज़ को समझने की कोशिश करेंगे और काफ़ी डीप में वॉल्यूम्स के थ्रू हम लोग कैसे और कंफर्म कर सकते हैं इस चीज़ को समझेंगे और जानेंगे। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो उसको ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा, नीचे एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिएगा एंड अगर चैनल पर पहली बार आप आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। थैंक्स एंड स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो।
फेक आउट ये एक्चुअली होता क्या है, हमारा एक्सपेक्टेड कोई लेवल है, सपोर्ट लेवल या फिर रेजिस्टेंस लेवल, ट्रेड तो हम कर सकते हैं। प्राइस ने जैसे हमारे रेजिस्टेंस को ब्रेक किया, हमने रीटेस्ट पर अपनी एक एंट्री ली, थोड़ी देर प्राइस अप साइड की तरफ मूव किया, वापस आकर के उसने हमारा स्टॉप लॉस हिट कर दिया और प्राइस पूरे दिन हमारा मूव करता रहा। सेम चीज सपोर्ट पर प्राइस आया, एक ब्रेकआउट हुआ, बट वॉल्यूम्स के थ्रू कंफर्मेशंस नहीं मिली, क्योंकि यहाँ पर वॉल्यूम्स के जो कंफर्मेशंस थे, प्राइस तो ज़रूर हमारा नीचे की तरफ गिर रहा है या फिर अप साइड की तरफ जा रहा है, बट एट अ टाइम जो वॉल्यूम्स हैं हमारी वो गिर रही हैं, उसके अंदर कोई स्ट्रेंथ आपको शो नहीं हो रही है कि वॉल्यूम्स एक दूसरे का हाई ब्रेक कर रही हैं या फिर प्रीवियस वॉल्यूम का हाई नेक्स्ट वॉल्यूम ब्रेक कर रही है। ब्रेकआउट तो हमें देखने को मिल रहा है क्योंकि प्राइस जो हमको शो कर रहा है वो अच्छा खासा मूवमेंट शो कर रहा है अप साइड की तरफ, इवन डाउन साइड की तरफ, बट जो वॉल्यूम्स हैं वो गिर रही हैं, वो जस्ट अपोजिट मूवमेंट शो कर रही हैं। जिस वजह से होता क्या है, हमें कई बार लगता है कि प्राइजेस के अंदर ब्रेकआउट हो रहे हैं बट वॉल्यूम्स हम नहीं देख। अगर हम लोग वॉल्यूम्स देख लें तो इस तरह के ब्रेकआउट से, या यूं कहें कि Fake Breakout से हम लोग बच सकते हैं, क्योंकि वॉल्यूम्स क्या करती हैं कि प्राइस को एक तरह से जब नीचे की तरफ ब्रेक होना होता है तो हैवी क्वांटिटी के साथ जब सेलिंग होती है तो चांसेस आर वेरी लो कि प्राइस अगेन हमारा हमारे लेवल तक जा करके हमारा स्टॉप लॉस हिट करे। वो लेवल तक तो जाएगा बट हो सकता है आपका स्टॉप लॉस हिट ना हो, प्राइस वहां से मेरा सीधे की सीधे गिर जाए। वाइस वर्सा बाई साइड में अगर हमने देखा है प्राइस हमारा अप साइड की मूव कर रहा है और यहीं पर जो वॉल्यूम्स हैं इसके अंदर भी अगर आपको स्ट्रेंथ देखने को मिलती है कि प्राइस के साथ साथ वॉल्यूम के अंदर भी स्ट्रेंथ है, तो बहुत कम आपको देखने को मिलेगा कि प्राइस आपका वापस से घूम करके आपकी रेंज के अंदर आकर के आपका स्टॉप लॉस ले। इसका एग्जाम्पल देखते हैं। अब जैसे देखिए ये विप्रो का चार्ट है, बहुत ज़्यादा ड्राइंग ना करते हुए सिंपल एग्जांपल के ही थ्रू समझाते हैं। जैसे कि ये हमारा एक कोई सपोर्ट एरिया है, प्राइस ने यहाँ पर क्या किया कि एक ब्रेकआउट हमें दिखाया नीचे की तरफ, बट उसी समय जब हम वॉल्यूम्स को देख रहे हैं तो देखिए वॉल्यूम्स मेरी गिर रही हैं, फिर से गिर रही हैं और फिर से गिर रही हैं, वॉल्यूम्स गिर रही हैं और प्राइस भी हमारा गिर रहा है। यानी कि एक सपोर्ट के एरिया को ब्रेक करते हुए वॉल्यूम्स अपना इंटरेस्ट शो नहीं कर रही हैं। और यहीं से देखिए क्या हुआ है, ज़्यादा वॉल्यूम आई और प्राइस हमारा सीधे अपसाइड की तरफ मूव कर गया। वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट नहीं है और प्राइस हमारा वॉल्यूम का ब्रेकआउट कर रहा है और ये वाला ब्रेकआउट फेल हो गया और प्राइस का मूव सीधे अपसाइड की तरफ। इसका सिंपल सोल्यूशन होता है कि जब हम ब्रेकआउट्स देख रहे हों उस वक्त हमें वॉल्यूम्स के भी ब्रेकआउट देखें। आप ये मान करके चलो 100 ट्रेड अगर आप एग्जीक्यूट करते हो तो 70 ट्रेड्स आपके फेवर में चले जाएंगे अगर आपने सही लेवल पर सही एनालिसिस वॉल्यूम और प्राइस को मैच करके कर दी, क्योंकि बहुत सारी कंफर्मेशंस इसके अंदर होती हैं कि जैसे किसी स्टॉक को हम ट्रेड कर रहे हैं तो उसका ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन किस तरह से करें, वॉल्यूम्स के कंफर्मेशंस किस तरह से लें, प्राइस के सपोर्ट के कंफर्मेशंस किस तरह के लें, एंट्री स्टॉप लॉस के कंफर्मेशंस, काफ़ी सारे कंफर्मेशंस लेने के बाद में ही कोई एक ट्रेड एग्जीक्यूट होता है। ऐसा नहीं है बस आंखें खुली हैं हमारी मॉर्निंग में सवा नौ पर जिस तरह से जो भी स्टॉक हमको मिला उठा करके हमने उसको शॉर्ट या बाई कर दिया, इस तरह से नहीं होगा। कोई भी एक ट्रेड अगर आपको एग्जीक्यूट करना है तो उसका एक प्रॉपर होमवर्क होगा कि एक दिन पहले आपको स्टॉक सेलेक्ट करना है या फिर at a time stock select करना है। एक दिन पहले अगर आपने स्टॉक को सिलेक्ट किया तो मालूम होना चाहिए कि उसका बेसिक ट्रेंड क्या है, सेल साइड बाई साइड।
क्लियर? आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर देखिए, ये एक सपोर्ट का एरिया बना हमारा, मतलब कि एक स्विंग बना, क्योंकि मार्केट ने क्या किया, एक लो लगाया, एक हाई लगा दिया, अगेन एक लो, फिर से एक हाई, और वापस से देखिए प्राइस ने क्या किया, हमारे लो तक आया। यहाँ पर प्राइस हमें ब्रेकआउट तो शो कर रहा है, बट अगेन सेम चीज़ के वॉल्यूम्स के अंदर कोई स्ट्रेंथ नहीं है। प्राइस ने क्या किया, थोड़ी देर तो यहाँ पर मूव किया, बट यहाँ से फिर से ये अपसाइड की तरफ चला गया और यहाँ से मूव आप देख ही रहे हो, भले ही अपसाइड की तरफ इसने कोई बड़ा मूव नहीं दिखाया, बट प्राइस हमारा गिरा नहीं। इसने क्या किया, आपके स्टॉप लॉस ले लिए। हो सकता है कि आपने स्टॉप लॉस यहाँ पर रखे हों या इस ब्लैक वाले कैंडल के हाई पर रखा हो, पूरा का पूरा स्टॉप लॉस आपका चला गया। तो जब भी हम देख रहे हैं कि किसी भी एक साइड में हमें प्राइस को ट्रेड करना है तो वहाँ पर वॉल्यूम्स के कंफर्मेशंस किस तरह के होंगे। सेम चीज़ अब यहाँ पर देखो कि वॉल्यूम्स के ठीक ठाक मूवमेंट आपको देखने को मिले और प्राइस ने एक अच्छा वी शेप यहाँ पर बनाया। और फिर से ये देखिए यहाँ पर क्या हुआ है, प्राइस एक रेंज में ट्रेवल कर रहा है और वॉल्यूम्स हमारी गिर रहे हैं, है ना, वॉल्यूम्स कमज़ोर हैं। फिर से प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिर गया। प्राइस हमारा नीचे की तरफ तो आ रहा है, बट वॉल्यूम्स जब आप देखोगे तो यहाँ से ड्राई होती चली जा रही है, कम हो रही है, और प्राइस भी हमारा नीचे की तरफ ही आ रहा है। और जैसे ही प्राइस के अंदर रिटेल ट्रेडर्स ने एंट्री ली, सपोर्ट के ब्रेकआउट हो गए, सपोर्ट के ब्रेकआउट हो गए, चलो ठीक है यहाँ से हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं, जल्दी जल्दी से सबने अपनी एंट्रीज बनाई। बट क्या हुआ, अगेन यहाँ पर देखिए जो मेन गेम शुरू हुआ कि प्राइस हमारा नीचे की तरफ आ रहा है, वॉल्यूम्स हमारी गिर रही हैं। अब यहाँ से अंदर जो ब्रेकआउट्स आपको देखने को मिले, प्राइस ने एक ब्रेकआउट दिया, आपने जहाँ कहीं भी लोगों ने अपने सेल के ऑर्डर लगा रखे होंगे, यहाँ से फटाफट से बड़े प्लेयर्स ने क्या किया, बाइंग के ऑर्डर्स अपने एग्जीक्यूट करने शुरू हुए, आपके स्टॉप लॉस गए और प्राइस सीधे इसने अपसाइड का मूव दिखा दिया। तो इसीलिए ज़रूरी है किसी ब्रेकआउट से पहले हम लोग वॉल्यूम्स को एक बार चेक ज़रूर कर लें। एक और एग्जाम्पल बाई साइड की तरफ कि जैसे यहाँ पर हमने एक ट्रेड अपना एग्जीक्यूट किया, क्योंकि प्राइस ने ब्रेकआउट दिखाया इस जगह से, हमारे इस वाले लेवल पर प्राइस ने ब्रेकआउट दिखाया, बट यहाँ पर ब्रेकआउट किस तरह के हैं, वॉल्यूम्स कम हो रहे हैं और प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ जा रहा है। थोड़ी देर मार्केट ने सस्टेन किया, फिर से देखिए वॉल्यूम्स कम होनी स्टार्ट हुई। एक्चुअली वॉल्यूम्स लगातार कम ही हो रही हैं इसके अंदर यहाँ तक, और प्राइस अप मूव आपको दिखा रहा है। यहाँ पर भी वॉल्यूम्स कम हुई और प्राइस हमारा अपसाइड। हमें या आपको या फिर कोई भी ऐसा ट्रेडर जो कि वॉल्यूम्स को नहीं देख रहा है या वॉल्यूम्स को रीड नहीं करता है, जस्ट प्राइस को पकड़ रहा है, उस केस में क्या करेगा, वो यहाँ से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर देगा। प्राइस में जैसे ही आपके बाइंग के ऑर्डर्स लग, यहाँ पर डायरेक्ट ये आप देख रहे हो, यहाँ पर कोई भी बड़ा प्लेयर आपको एक्टिव नहीं दिखाएगा, क्योंकि अगर बड़ा प्लेयर होगा यानी कि बड़ी क्वांटिटीज, बड़ी क्वांटिटी का मतलब फिर वॉल्यूम्स भर के आएंगे यहाँ, बिकॉज वॉल्यूम्स अगर आप चाहो छुपाना हो तो आप छुपा ही नहीं सकते, कितनी क्वांटिटीज लगेंगी ये तो पता ही चल जाएगा वहाँ पर। और इसी का बेनिफिट एक वॉल्यूम्स के थ्रू ट्रेड एग्जीक्यूट करने वाले को मिल जाता है। इंडिकेटर फेल हो जाएंगे, कोई भी मूविंग एवरेज आप लगा लो, कई बार दिखेगा ना कि मूविंग एवरेज प्राइस को फॉलो करती है, प्राइस मूविंग एवरेज को फॉलो नहीं करेगा। बॉलिंजर बैंड लगा लो आप, आप फिबोनाची, फिबोनाची को नहीं देखेंगे क्योंकि वो एक तरह से टूल है और काफ़ी अच्छा टूल है, उसके ऊपर भी कभी समय मिलेगा तो उसके ऊपर एक अच्छा सा डीप वीडियो हम बनाएंगे आप लोगों के लिए। इसके अलावा कोई और इंडिकेटर, इचुमोकू हो गया, तरह तरह के इंडिकेटर्स हैं, आप किसी भी इंडिकेटर को देख लो, वो प्राइस को फॉलो करते हैं। कोई ऐसा इंडिकेटर नहीं जो कि प्राइस, प्राइस आपके इंडिकेटर्स को फॉलो करे। इसीलिए होता क्या है, वो हमेशा के लिए लैगिंग होते हैं। आप सेल करोगे प्राइस बाई हो जाएगा, आप बाई करोगे प्राइस शॉर्ट हो जाएगा। बट वॉल्यूम्स में क्या है कि हमें दिख रहा है प्राइस तो ऊपर जा रहा है बट वॉल्यूम्स कम हो रही है, थोड़ा सा रुक जाओ, बाई एग्जीक्यूट मत करो। यहाँ पर हमने क्या देखा कि वॉल्यूम्स गिर रही हैं, प्राइस का ब्रेकआउट हो रहा है, फिर भी हमने यहाँ से बाई का ऑर्डर एग्जीक्यूट कर दिया। अब इस जगह पर जितने भी बड़े प्लेयर्स थे वो एक्टिव हुए और उन्होंने यहाँ से फटाफट से अपने सेलिंग के ऑर्डर करने स्टार्ट कर दिया और प्राइस सीधे नीचे की तरफ गिर गया। बिल्कुल सिंपल सी चीज़ है, कुछ नया नहीं है इसके अंदर। आप सोचिए कि हमने कुछ बहुत बहुत गूढ़ रहस्य आपको बता दिया हो, कोई बहुत बड़ा सीक्रेट बता दिया हो, तो कुछ नहीं, सिंपल ये तो बहुत लोग कितने दिनों से फॉलो कर रहे हैं, हो सकता है आप लोगों में से ही बहुत से लोग फॉलो कर रहे हों। एक चीज़ इसके अंदर और देखिए, प्राइस में वॉल्यूम्स कम हो रही हैं और प्राइस अप साइड की तरफ जा रहा है, क्या सेम लेवल हमारे लिए एक रेजिस्टेंस की तरह वर्क कर सकता है? इसको नेगेटिव वे में ना लेकर के अगर हम पॉजिटिव वे में लेना चाहें, इस एक छोटे से टेक्निकल टूल का यूज़ अगर हम पॉजिटिव वे में करना चाहें तो कैसे करेंगे? हमें मालूम है, पहले तो इन सभी को डिलीट कर देते हैं। ओके, ये कोई एक रेजिस्टेंस लेवल है, क्लियर। अब प्राइस हमारा यहाँ से अप साइड में जा रहा है। अब क्या हुआ कि ब्रेकआउट करने की कोशिश कर रही है यहाँ से मार्केट, हमें यहाँ से अपना एक ट्रेड एग्जीक्यूट करना है। बट हुआ क्या कि ब्रेकआउट में सेम चीज़, वॉल्यूम्स कम है। अब अगर हमको हमारे रेजिस्टेंस के लेवल पर एक Fake Breakout दिखता है कि जिसके अंदर वॉल्यूम्स कम हो रही हैं, तो क्या हम लोग अपने इस लेवल को एज अ रेजिस्टेंस रिएक्ट कर सकते हैं या एज अ रेजिस्टेंस यूज़ कर सकते हैं इसका? क्योंकि हमें मालूम है कि प्राइस के अंदर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट नहीं हुए हैं और प्राइस ऊपर निकल रहा है। अब प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ निकल रहा है और वॉल्यूम्स नहीं आई हैं। हमें मालूम है कि प्राइस के अंदर अगर वॉल्यूम नहीं आई है तो एक्सपेक्टेशंस आर वेरी हाई कि प्राइस अपने आप को अपसाइड की तरफ सस्टेन नहीं कर पाएगा। एक्सपेक्टेशन है। बहुत बार आपको ऐसा दिखेगा कि वॉल्यूम कम है और प्राइस मूव कर जाएगा, ठीक है करने दीजिए। तब दूसरी स्ट्रेटजीज होती हैं, उस वक्त हम दूसरी स्ट्रेटजीज का यूज़ करते हैं। बट जब हम ये देख रहे हैं कि वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट नहीं हो रहे हैं और प्राइस का ब्रेकआउट हो चुका है, तब प्राइस सस्टेन करना थोड़ा सा मुश्किल है। उस केस में हम लोग हमारे इस वाले लेवल को एज अ रेजिस्टेंस यूज़ कर सकते हैं और प्राइस आपका एक फेक आउट दिखा देने के बाद में वापस से आपके लेवल के अंदर आकर के जब ट्रेड करने लगता है, तब आप यहाँ पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हो। प्राइस ने एक लेवल पर रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट कर दिया, मतलब अपने रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट किया। वॉल्यूम्स में हमें यहाँ पर कोई बड़ी मूवमेंट शो नहीं हुई, इसका मतलब कि प्राइस अपने इस ब्रेकआउट को हो सकता है सस्टेन ना कर पाए, हम वेट कर लें। वॉल्यूम अगर नहीं आई है तो प्राइस अगेन हमारे लेवल के अंदर आकर के ट्रेड एग्जीक्यूट करे। और इसका बेनिफिट हम लोग क्या ले सकते हैं कि यहाँ पर कोई भी एक सेल का सिग्नल आप ले लो। सेल का सिग्नल का मतलब कि बेरिश फॉर्मेशन कोई भी आप देख लो, मदर कैंडल हो गई, इंगल्फिंग हो गई, पिन बार हो गया, ग्रेव स्टोन डोजी वगैरह, जितने भी आपके बेरिश फॉर्मेशंस हो गए, मॉर्निंग स्टार है या इवनिंग स्टार हो गई, इवनिंग स्टार का यूज़ आप कर सकते हो ट्रेंड रिवर्सल के लिए, शॉर्ट साइड की तरफ ट्रेड अगर एग्जीक्यूट करना हो आपको तो। तो यहाँ पर आपको सिर्फ और सिर्फ सेलिंग के कन्फर्मेशंस लेने हैं और आप ट्रेड मार दो। इससे होगा क्या ना कि Fake Breakout को तो हमने पहचाना ही पहचाना, बट उस Fake Breakout का यूज़ हमने कर लिया अपने फेवर में। बहुत से ट्रेड आपने पास्ट में जितने भी हम एग्जीक्यूट करते हैं, जो आप लोगों के साथ हम शेयर करते हैं, काफ़ी सारे ट्रेड्स हमारे Fake Breakout के थ्रू होते हैं। एक सिस्टम हमने आपको बताया था, प्राइस का लो लगा, हाई लगा, अगेन एक लो, फिर से एक हाई। अब यहाँ पर देखिए क्या हुआ कि ये वाला सपोर्ट का एरिया मेरा, ये एक कंफर्मेशन का जोन बन गया, ये भी तो Fake Breakout ही है। लास्ट कुछ कॉन्सेप्ट्स में हमने आपको बताया है C H O C H, change of character के बारे में। चेंज ऑफ कैरेक्टर को जब आप देखोगे तो वो भी एक तरह का Fake Breakout ही आपको दिखेगा। इस तरह से आपको अब प्राइस एक्शन में एक स्टेप और आगे बढ़ना है तो धीरे धीरे करके प्राइस को ऐसे करके रीड करना स्टार्ट कर दो। प्रीवियस जितने भी हमने वीडियोस अपलोड किए हैं, सारे के सारे वीडियो जब आप एक एक बार दो दो बार देखोगे ना तो आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आएंगी। वो कोई वहाँ पर कोई किताबी बातें हैं ही नहीं, सारी वही चीज़ें हैं जो कि live मार्केट में हम एग्जीक्यूट करते हैं और सेम एक्सपीरियंस हम आप लोगों के साथ शेयर कर दे रहे हैं, सेम चीज़ें। वहाँ ये नहीं कि हम सिर्फ आपको, अ, बोले चले जा रहे हैं कि ये देख लो वो देख लो, मूविंग एवरेज के जादू देखिए, बोलिंजर बैंड के जादू देखिए, टेक्निकल एनालिसिस के जादू देखिए, कोई मैजिक वैजिक नहीं चल रहा है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं कि जो आपको समझा रहे हैं, उनको ऐसे ऐसे आप देखोगे कि यूट्यूब पर बहुत से ऐसे लोग हैं जो ट्रेड एग्जीक्यूट करने से उनका कोई वास्ता ही नहीं है, वो सिर्फ ब-, बोले जा रहे हैं, बोले जा रहे हैं, बोले जा रहे हैं। लेकिन ट्रेड्स जब देखोगे आप मेरे तो आपको उसमें लगेगा कि नहीं, ट्रेड एग्जीक्यूट भी हो रहा है और जो चीज़ हम आपसे बोल रहे हैं उन्हीं मेथड्स को यूज़ करके हम ट्रेड भी एग्जीक्यूट कर रहे हैं। कॉन्फिडेंस इससे एक तरह से आता है। अब Fake Breakout को कैसे हम लोग रेजिस्टेंस में कन्वर्ट कर देंगे, इसका एक एग्जाम्पल हम आपको दिखाते हैं। यहाँ पर देखिए प्राइस का एक resistance level, again volumes increase नहीं हो रही हैं और प्राइस हमारा अप साइड में जाकर के प्राइस को ब्रेक करने की कोशिश, मतलब कि वॉल्यूम्स कम करने के साथ साथ मार्केट अप साइड की तरफ जा रही है। इस जगह पर पहुंचते ही वॉल्यूम्स कम हो रही, मेरी वॉल्यूम्स ड्राई हो रही हैं। क्या हम ये मान सकते हैं कि यहाँ पर बायर्स का प्रेशर कम है? प्राइस जब आ रहा है तो यहाँ से नीचे की तरफ गिर रहा है। अगेन जब मार्केट हमारी अप साइड की तरफ जाएगी तो सेम लेवल को एज अ रेजिस्टेंस आप लोग यूज करोगे। ब्रेकआउट हम लोग तब तक नहीं मानेंगे जब तक प्राइस हमारा इस वाले लेवल का ब्रेकआउट विद वॉल्यूम ना कर दे। सिंपल सी चीज़ हम यहाँ पर देख रहे हैं कि वॉल्यूम्स मेरी कम हो रही है और प्राइस हमारे एक रेजिस्टेंस को ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है, यानी कि सेम लेवल पर एज अ रेजिस्टेंस जितने भी आपको ऑर्डर्स लगाने हैं आप इस वाले लेवल का बस वेट कर लो। जैसे ही प्राइस आपका यहाँ पर आए, ऐसा नहीं है कि यहाँ पर प्राइस आपने ट्रेड मार दिया, नहीं, आप इस जगह पर आकर के आप अपनी बियरिश फॉर्मेशंस के लो के ब्रेकआउट का वेट करो। जैसे ही ब्रेकआउट होता है आप ट्रेड मार दो, उसके बाद में आप देखना कि आपका trade most of the time profit में ही जाएगा। या इवन अगर आपको स्टॉप लॉस भी हिट करवाना है ना मार्केट को, तो थोड़ा सा स्ट्रगल वहाँ पर करना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि आपने ट्रेड मारा फटाक से स्टॉप लॉस हिट, मार्केट वहाँ पर स्ट्रगल करेगी, आपका स्टॉप लॉस लेने के लिए थोड़ी सी मुश्किल होगी उसको। थैंक्स एंड आई होप कि पूरे सेशन के दौरान कुछ ना कुछ आपने सीखा ज़रूर होगा। अब हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए thanks and we will meet again.